संस्कृताय मित्रों, चन्द्रा इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं अखिलेश राज सभी लोगों से संस्कृत संस्कृत भाषा शिक्षण से संबंधित प्रश्नों की चर्चा करता हूं, जो कि आपके CTET, MPTET और राजस्थान टेट से संबंधित प्रश्न हैं। आइए हम सभी लोग मिल करके प्रश्नों की चर्चा करते हैं। आपके जो प्रश्न हैं, देखिए प्रश्न आपका लिखा हुआ है कि विभिन्न समूहेषु तान उपवेशयति, सहसा एकः अभिभावकः तत्र परिभ्रमण समये छात्रान् समूहेषु उपविष्टान् पश्यति, शिक्षकं न समूहान् मध्ये चलन चलन्तं पश्यति, एवं स्थित स्थितिं दृष्ट्वा सः असंतुष्टः सन् किं कुर्यात्। विभिन्न समूहेषु तान उपवेशयति, विभिन्न समूहों में विभिन्न समूहों में तान माने उनको उपवेशयति उपवेशयति। हाँ, शिक्षकः छात्रेभ्यः शिक्षकः छात्रेभ्यः सह पाठस्य कार्य दत्ता कक्षायां विभिन्न समूहेषु तान उपवेशयति। शिक्षक छात्रों के लिए सहपाठस्य सहपाठ का कार्य दत्ता माने दे करके कक्षायाम माने कक्षा में विभिन्न समूहों में विभिन्न समूहों में तान उपवेशयति उनको उपस्थित करता है, बैठाता है। सहसा एकः अभिभावकः, सहसा माने अचानक एक अभिभावक, तत्र वहाँ परिभ्रमण समय घूमने के समय में परिभ्रमण के समय में छात्रान समूहेषु छात्रों को समूहों में उपविष्टान माने बैठा हुआ पश्यति माने देखता है। शिक्षकम न समूहान मध्ये चलन्तं पश्यति, शिक्षक को समूह के मध्य में चलता हुआ नहीं देखता है। एवं स्थितिं दृष्ट्वा सः असंतुष्टः सन किं कुर्यात्। इस स्थिति को देख करके, एवं माने इस स्थिति माने स्थिति को दृष्ट्वा माने देख करके सह असंतुष्टः सन वह असंतुष्ट होता है, असंतुष्ट हो करके किम कुर्यात्, किम माने क्या करना चाहता है। सह माने वह असंतुष्ट सन माने होकर के किम कुर्यात् क्या करना चाहता है। कहने का मतलब है शिक्षक जो है छात्रों के सहपाठ का सामूहिक पाठ का कार्य दे करके कक्षा के विभिन्न समूहों में उनको बैठा देता है।
ठीक है ना, कोई अध्यापक है, छात्रों को सामूहिक पाठ का कोई कार्य देता है, एक पाठ है, कोई भी पाठ मान लीजिए, पर्यावरण प्रदूषण का ही पाठ मान लीजिए, वह पाठ देता है सभी छात्रों को साथ में पढ़ने के लिए। कक्षा के विभिन्न समूहों समूहों में तान उपविशत, उस समूह में उन, उनको बैठाता है। अचानक कोई एक अभिभावक घूमने के समय आता है और छात्रों के समूह में बैठे हुए देख करके, समूहों में बैठे हुए देख करके और शिक्षक को देखता है कि समूह में, समूह के बीच में वह चलता हुआ नहीं देखता है, जबकि सामूहिक पाठ करते हुए शिक्षक को इधर उधर घूमना चाहिए कि सभी छात्र पाठ पढ़ रहे हैं कि नहीं, लेकिन वह शिक्षक जो है बैठा हुआ है, ठीक है। और वह अभिभावक जो है सामूहिक मतलब समूह मध्य में छात्रों के समूह के बीच में वह चलत चलंतम न पश्यत, चलता हुआ नहीं देखता है। इस स्थिति को देख करके वह अभिभावक जो है असंतुष्ट हो जाता है। अब उसको क्या करना चाहिए? अभिभावकः तस्मात् विद्यालयात् बालान प्रत्याहरेत, अभिभावक को उस विद्यालय से बालकों को प्रत्याहरित माने निकाल लेना चाहिए। अभिभावक को उस विद्यालय से बालकों को क्या करना चाहिए? अभिभावक को चाहिए कि उस विद्यालय से बालकों को निकाल ले। अगर वह एक गार्जियन है, मान लीजिए सपोज दैट आपके पिताजी हैं, आपके पिताजी बुद्धिजीवी हैं, पढ़े लिखे हैं और वो विद्यालय में जाते हैं, देखते हैं कि सभी छात्र पढ़ रहे हैं, लेकिन वह शिक्षक जो है कुर्सी लगाए बैठा हुआ है और वह छात्रों का निरीक्षण नहीं कर रहा है। अब आपके पिताजी असंतुष्ट हो जाते हैं कि बताइए सभी छात्र बैठे हुए हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ भी न, कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ नहीं पढ़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं। इस, इस कार्य को अध्यापक को देखना चाहिए कि हमारे छात्र पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं। इससे वह असंतुष्ट होकर के अभिभावक तस्मात् विद्यालयात बालान प्रत्याहरित, मतलब अभिभावक को उस विद्यालय से बालकों को निकाल लेना चाहिए, प्रत्याहरित माने हटा देना चाहिए। अभिभावकः शिक्षकस्य विरोधम प्राचार्यं प्रतिनिवेदयेत, अभिभावक को शिक्षक के विरोध, शिक्षक का विरोध प्राचार्य से निवेदित करना चाहिए। अध्यापक को शिक्षक का विरोध प्राचार्य से करना चाहिए कि देखो आपका अध्यापक है और वह छात्रों को होमवर्क मतलब क्लास का कार्य दिया है पढ़ने के लिए और वह कुछ देख नहीं रहा है, ऐसा उसको करना चाहिए। तीसरी बात, अभिभावक का शिक्षक में विश्वास होना चाहिए तथा शिक्षक के द्वारा शिक्षक के साथ तत्समस्या विषय वार्ता कुर्यात्। अभिभावक को शिक्षक में विश्वास स्यात्, विश्वास होना चाहिए तथा शिक्षक के, शिक्षक के साथ तत्समस्या, उस समस्या के विषय में बात करनी चाहिए। यह बात सही है।
ठीक है ना, कि अभिभावक को क्या करना चाहिए, पहला नंबर तो शिक्षक के ऊपर विश्वास होना चाहिए कि शिक्षक अगर यहाँ सामूहिक कार्य दे करके बैठा हुआ है तो इसके ऊपर इतना शिक्षक इतना स्वयं जिम्मेदार होगा कि छात्रों को वह संभालेगा। अनुशासन कोई अनुशासनहीनता कोई छात्र करता है तो उस छात्र को यह संभालेगा, ऐसा विश्वास होना चाहिए। या शिक्षक के साथ उस समस्या के विषय में बातचीत करनी चाहिए, एक बात। दूसरी बात यहाँ डी लिखा हुआ है कि अभिभावकः स्वसंतानस्य विभागम अभिभावकः स्वसंतानस्य विभागम परिवर्तयितुं प्राचार्य समीपे निवेदनं कुर्यात्। अभिभावक को अपने संतान को विभाग माने अलग करके परिवर्तित उस विभाग से अलग करने के लिए प्राचार्य के समीप में निवेदन करना चाहिए। तो देखिए यहाँ की जो बात होगी तो क्या हो सकता है, यहाँ ऑप्शन सी सही होगा। जब अभिभावक असंतुष्ट है तो अभिभावक शिक्षक के विषय में विश्वास होना चाहिए तथा शिक्षक के साथ उस समस्या के विषय में बात करनी चाहिए, ठीक है ना। विद्यालय से बालकों को नहीं निकालना चाहिए और शिक्षक का विरोध भी प्राचार्य से नहीं करना है और अभिभावक अपने संतान को ले जाकर के प्राचार्य के समीप में निवेदन नहीं करना चाहिए। उसी ही अध्यापक से पूछा जाए कि आपने ऐसा क्यों किया। तो प्रश्न संख्या एक का सी सही होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं आपसे कि विभिन्न विषयाणां ज्ञानस्य कृते विभिन्न विषयाणां विभिन्न विषयाणां ज्ञानस्य कृते विद्यार्थिनः मातृभाषायाः उपयोगः। विभिन्न विषय में <clears throat> ज्ञान के लिए विद्यार्थियों को मातृभाषा का उपयोग करना चाहिए, ठीक है ना। तो विभिन्न विषयाणां ज्ञानस्य कृते विद्यार्थिनः मातृभाषायाः उपयोग। देखिए विभिन्न विषयों के ज्ञान के लिए विद्यार्थियों को मातृभाषा का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है ना। क्यों करना चाहिए? इतर भाषायां विषयाणां च अधिगमे बाधकः भविष्यति। यह यह भाषा विषयों के अध्ययन में बाधक होगी। अन्यासां भाषायां ज्ञानार्थं विघ्नं जनयिष्यति। अन्य भाषाओं के ज्ञान के लिए विघ्न उत्पन्न करेगी। संस्कृत भाषा का कक्षा में अनुमोदितः न स्यात्। संस्कृत भाषा का कक्षा में अनुमोदन नहीं होना चाहिए। ज्ञान प्राप्तो सहायं करिष्यति। ज्ञान प्राप्ति में सहायता करेगी। देखिए विभिन्न विषयों के ज्ञान के लिए विद्यार्थियों को मातृभाषा का प्रयोग करना चाहिए। इससे क्या होता है कि ज्ञान प्राप्ति में सहायक करेगी। अगर संस्कृत भाषा पढ़ा रहे हैं, संस्कृत भाषा में ही अगर हम हिंदी भाषा का प्रयोग नहीं करेंगे तो छात्र जो है वह मातृभाषा अध्ययन करके आया हुआ है, संस्कृत भाषा पढ़ करके नहीं आया है। संस्कृत भाषा तो वह विकल्प के रूप में विद्यालय में वह सीख रहा है, इसलिए अगर वहाँ पर हिंदी भाषा मातृभाषा का प्रयोग नहीं करेंगे तो उसके ज्ञान प्राप्ति में सहायता कैसे होगी? तो प्रश्न संख्या दो का क्या सही होगा? डी सही होगा, न ए होगा न बी होगा और न ही सी होगा। अब हम बात करते हैं प्रश्न संख्या तीन की। प्रश्न संख्या तीन में लिखा हुआ है कि कविता पाठनम क्रियते, कविता का पाठ किया जाना चाहिए। नवीन शब्द ज्ञानार्थम, नवीन शब्दों के ज्ञान के लिए, वर्तन्याः व्याकरणस्य ज्ञानार्थम, वर्तनी और व्याकरण के ज्ञान के लिए, छंदोबद्ध रचनायाः ज्ञानार्थम, छंदोबद्ध रचना के लिए, विचाराणाम बोधार्थम आनंदानुभूत्यर्थम च, विचारों के ज्ञान के लिए और आनंद की अनुभूति के लिए। तो देखिए प्रश्न संख्या तीन का जो कविता का पाठ होना चाहिए वह प्रश्न संख्या तीन का डी होगा, ठीक है ना। वह विचारों के ज्ञान के लिए और आनंद की अनुभूति के लिए ही हम कविता का पाठ करते हैं। तो प्रश्न संख्या तीन का क्या सही होगा? डी सही होगा, न ए होगा न बी होगा और न ही सी होगा। प्रश्न संख्या तीन का क्या होगा? डी होगा, ठीक है ना। कविता का पाठ जो है नवीन शब्दों के ज्ञान के लिए नहीं, वर्तनी और व्याकरण के ज्ञान के लिए नहीं, छंदोबद्ध रचना के ज्ञान के लिए नहीं, विचारों के ज्ञान के लिए और आनंद की अनुभूति के लिए होता है। और वैसे भी पद्य का, पद्य शिक्षण का उद्देश्य होता है रसानुभूति, ठीक है। प्रश्न संख्या तीन का डी सही होगा। प्रश्न संख्या हम चार की बात करते हैं। प्रश्न संख्या चार में देखिए लिखा हुआ है कि रिया मोहितश्च पंचम कक्षायां विकलांगम छात्रौ स्तः, तत्र शिक्षकः रिया और मोहित, रिया और मोहित दो छात्र हैं जो पंचम कक्षा के हैं और ये दोनों छात्र क्या हैं? विकलांग हैं। तत्र शिक्षक, वहाँ शिक्षक का क्या उत्तरदायित्व है? ठीक है, तो सर्वेषां विद्यार्थिनां, सर्वेषां विद्यार्थिनां आवश्यकतानुरूपं विद्यालयः समावेशी स्यात् इति मत्वा तयोः समावेशं कुर्यात्। सभी विद्यार्थियों की आवश्यकता अनुसार विद्यालय को सम, विद्यालय को समावेशी होना चाहिए, ऐसा मान कर के उन दोनों को भी समावेश करना चाहिए, यह ऑप्शन होगा। तौ प्रति सहानुभूतिं प्रदर्श्य तयोः कृते विशेष संयंत्रं कुर्यात्, अधिक सुविधा च दद्यात्। उन दोनों के प्रति सहानुभूति प्रदर्शित करना चाहिए तथा उन दोनों के लिए विशेष यंत्र, यंत्र करना चाहिए, विशेष सुविधा करनी चाहिए और अधिक सुविधा दद्यात और अधिक सुविधा देनी चाहिए। क्या यह होना चाहिए? तयोः अभिभावकैः सह चर्चा कृत्वा भिन्न विद्यालयं प्रति गन्तुम् उपदिशेत्। उन दोनों के अभिभावकों के साथ चर्चा करके भिन्न माने अलग विद्यालय की ओर ले जाने का उपदेश देना चाहिए। क्या यह होना चाहिए?
तयोः कृते भिन्नायाः विशिष्ट कक्षायाः कृते प्राचार्येष सह चर्चा कुर्यात्। उन दोनों के लिए भिन्न विशिष्ट अलग विशिष्ट कक्षा के लिए प्राचार्येश प्राचार्य के द्वारा प्राचार्य के साथ चर्चा करनी चाहिए, क्या यह होना चाहिए। देखिए सीधी सी बात है कि ये दोनों छात्र पांचवी कक्षा के हैं और ये दोनों विकलांग हैं, तो वहाँ पर अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो वहाँ पर अध्यापकों को सब, सभी विद्यार्थियों की आवश्यकता अनुरूप विद्यालय को समावेशी होना चाहिए, ऐसा मान करके उन दोनों को भी उसमें समावेश करना चाहिए। तो प्रश्न संख्या चार का ए सही होगा, न बी होगा, न सी होगा और न ही डी होगा। बात समझ रहे हैं? तो प्रश्न संख्या चार का क्या होगा? ए सही होगा। प्रश्न संख्या पाँच में लिखा हुआ है कि उत्तम लेखनम कतमाम प्रक्रियायाम अनुसरति। उत्तम लेख की कौन सी प्रक्रिया अनुसरण करती है? उत्तम लेखनम कतमा प्रक्रियायाम अनुसरत, उत्तम लेख की कौन सी प्रक्रिया का अनुसरण करना चाहिए? तो संशोधनम पुनरावलोकनम च, संशोधन और पुनर्लेखन का, विचाराणाम लेखनम पुनर्लेखनम, विचारों के लेखन और पुनर्लेखन, प्रारूप लेखन, संशोधन, पुनरावलोकन और अंतिम लेखन। अंतिम रूप से लेखन करना चाहिए, प्रारूप लेखन का और अंतिम रूप लेखन का प्रयोग करना चाहिए। तो देखो जो उत्तम लेख की बात होती है वह किस प्रकार की प्रक्रिया का अनुसरण करती है? तो उत्तम लेख जो होती है वह विचारों का लेख होता है, प्रारूप लेख होता है और संशोधन होता है, पुनः अवलोकन होता है, फिर अंतिम लेख होता है। इसे हम उत्तम लेख की प्रक्रिया मानते हैं। तो प्रश्न संख्या पाँच का बी होगा, न ए होगा, न सी होगा, न डी होगा। प्रश्न संख्या छः की बात करते हैं। प्रश्न संख्या छः में देखिए लिखा हुआ है कि कस्याश्चित भाषायाः ज्ञानम नाम, किस भाषा का ज्ञान नाम है, किस भाषा का ज्ञान नाम है। देखिए कस्याश्चित भाषायाः ज्ञान नाम, किस भाषा को ज्ञान नाम कहते हैं? तो तया भाषया अभिव्यक्ति है ज्ञानम, उस भाषा के द्वारा अभिव्यक्ति का ज्ञान होना चाहिए। तया भाषया, उस भक्त उस भाषा के द्वारा अभिव्यक्ति का ज्ञान होना चाहिए। तस्याः भाषायाः सर्वेषां शब्दानां ज्ञानम, उस भाषा के सभी शब्दों का ज्ञान। तस्यां भाषायां सम्यक लेखनस्य ज्ञानम, उस भाषा के अच्छे लेख का ज्ञान। तस्याः भाषायां व्याकरण नियमानां ज्ञानम, उस भाषा के व्याकरण नियम का ज्ञान होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर किस भाषा को ज्ञान कहते हैं, तो तया भाषा अभिव्यक्ति ज्ञानम, जिस भाषा से ज्ञान की अभिव्यक्ति होती है उसी भाषा को ज्ञान नाम दिया गया है। तो प्रश्न संख्या छः का क्या होगा? ए होगा, न बी होगा, न सी होगा और न ही डी होगा।
प्रश्न संख्या सात की बात करते हैं। प्रश्न संख्या सात में लिखा हुआ है कि कक्षायाः भाषायां भाषायाः कक्षायां कथा कथनम एक पद्धति रूपेण प्रयोक्तुम न शक्यते। भाषा की कक्षा में कथा कथन को एक पद्धति के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है। प्रयोक्तुम न सकते, प्रयोग नहीं किया जा सकता। भाषा की कक्षा में कथा कथन को एक पद्धति के रूप के द्वारा प्रयोक्तुम न सकते, प्रयोग नहीं किया जा सकता है। तो एक कथा कथन की पद्धति में प्रयोग नहीं किया जा सकता है तो कहाँ नहीं किया जा सकता है? लेखन से अध्यापन कृत्य, लेखन अध्यापन के लिए, श्रवण भाषण ज्ञान के लिए, बोध बोधनस्य कृत्य, बोध माने ज्ञान के लिए, पठन कौशल से अध्यापन के थे, पठन कौशल के अध्यापन के लिए, केवलम नैतिक शिक्षण से कृत्य, केवल नैतिक शिक्षण के लिए। देखिए कथा कथन का प्रयोग एक पद्धति के रूप में नैतिक कथा कथन से नैतिक नैतिकता का भी ज्ञान होता है, कथा कथन से पठन कौशल का भी ज्ञान होता है, कथा कथन से श्रवण और भाषण का भी ज्ञान होता है। लेकिन यहाँ कथा कथन की बात की जा रही है, इसलिए यहाँ लेख नहीं होगा, ठीक है ना, लेखन की बात नहीं की जा रही, इसलिए भाषा की कक्षा में कथा कथन का एक पद्धति के रूप में प्रयोग कहाँ नहीं किया जा सकता है, तो वह लेखन से अध्यापन कृत्य अर्थात लेखन के अध्यापन के लिए नहीं किया जा सकता है। तो प्रश्न संख्या सात का क्या होगा? डी, ए सही होगा। प्रश्न संख्या सात का ए सही होगा, ठीक है ना। बाकी ये तीनों विकल्प जो हैं <clears throat> अगर न हटा दें तो सब सही हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ न की बात करता है, इसलिए न की दृष्टि से ए ए इसका उत्तर होगा, बाकी बी सी डी नहीं होंगे। प्रश्न संख्या आठ की बात करते हैं। प्रश्न संख्या आठ में लिखा हुआ है कि निदान निदान परीक्षा क्रियते, निदान परीक्षा की जाती है। निदान परीक्षा क्यों की जाती है? सतत परीक्षा के लिए, निरंतर परीक्षा के लिए, विद्यार्थिनः स्तर ज्ञातुम, विद्यार्थियों के स्तर को जानने के लिए, अंतिम परीक्षा के लिए, रचनात्मक परीक्षा के लिए। तो देखिए जो निदानात्मक परीक्षा जो होती है वो विद्यार्थियों के स्तर को जानने के लिए किया जाता है कि विद्यार्थी हमारा कहाँ तक पहुँच चुका है, ऐसी स्तर को जानने के लिए हम निदानात्मक परीक्षा करते हैं, ठीक है ना। प्रश्न संख्या आठ का बी सही होगा, न ए होगा, न सी होगा और न ही डी होगा। प्रश्न संख्या नौ में लिखा हुआ है कि भाषा मुख्य रूपेण भवति, भाषा मुख्य रूप से होती है। लेख चित्रात्मिका, लिखिता, दृश्या, मौखिकी। देखिए भाषा मुख्य रूप से क्या होती है? मौखिकी होती है। भाषा को मुख्य रूप से मौखिक भाषा मुख्य रूप से मौखिक होती है। उसके बाद फिर वो लेख, लिखता, दृश्य दुनिया भर का होता है, ठीक है ना। ए बी सी नहीं होगा, इसमें डी सही होगा, ठीक है। प्रश्न संख्या दस की बात करते हैं। प्रश्न संख्या दस में लिखा हुआ है कि एकस्य शब्दस्य ज्ञानम नाम, एक शब्द का ज्ञान नाम है। एक शब्द को ज्ञान नाम कहते हैं, एक शब्द को ज्ञान कहते हैं।
तस्य रूपस्य ज्ञानम उसके रूप का ज्ञान, तस्य अर्थस्य ज्ञानम उसके अर्थ का ज्ञान, तस्य वर्तनी ज्ञानम उसके वर्तनी का ज्ञान, तस्य मूलस्य ज्ञानम उसके मूल का ज्ञान। तो देखिए एक शब्द के ज्ञान को अर्थ कहते हैं, एक शब्द के ज्ञान को अर्थ कहते हैं। जैसे मान लीजिए अगर हम कहें कि असौ, असौ, अब असौ, असौ, असौ है, ठीक है ना, असौ लिखा हुआ है। अब असौ यह एक सर्वनाम शब्द है, तब असौ माने होता क्या है? तो असौ का जब ज्ञान हमें होगा तो असौ माने होता है क्या? वह, हिंदी में क्या होगा? वह। तो असौ शब्द के ज्ञान का नाम क्या है? अर्थ ज्ञान। तो तस्य अर्थस्य ज्ञानम शब्दस्य ज्ञानम। तो एक शब्द के ज्ञान को क्या, क्या नाम दिया गया है? तो अर्थ ज्ञान दिया गया है। असौ सर्वनाम शब्द की एक शब्द का अर्थ क्या है? वह। वह क्या हुआ? इसका अर्थ हुआ। इसलिए प्रश्न संख्या दस का बी होगा, ए सी और डी नहीं होगा, ठीक है ना। तो आज इतना ही, आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और <clears throat> इस समय पर चन्द्रा इंस्टीट्यूट में सभी प्रैक्टिस और कोर्स दिए जा रहे हैं। आप यूट्यूब पर चन्द्रा इंस्टीट्यूट लिख कर के आप सब्सक्राइब करेंगे, टेलीग्राम पर भी चन्द्रा इंस्टीट्यूट लिख करके उसको ज्वाइन करेंगे, फेसबुक पर लिखेंगे चन्द्रा इंस्टीट्यूट इलाहाबाद लिख करके लाइक करेंगे आप। और अन्य जानकारी के लिए eight two double nine three one double zero nine seven और दूसरा नंबर है double nine three six three six triple four five six zero और तीसरा नंबर है eight four double zero triple three two six three पर आप संपर्क करेंगे। कोई भी समस्या के लिए आपका समाधान हो जाएगा वहाँ पर, ठीक है। और चन्द्रा इंस्टीट्यूट आप सभी के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है, इसके लिए आप सभी लोग वागे सर के लिए धन्यवाद देंगे। और साथ ही साथ रजत और विकास के लिए भी आप सभी लोग कमेंट जरूर लिखेंगे। और आप सभी के साथ RP sir, Pawan sir, Pankaj sir, Ashish sir और अतुल सर सभी लोग सहयोग कर रहे हैं, शिखा मैम सहयोग कर रही हैं, जो भी आपकी पसंदीदा टीचर हैं सभी लगे हुए हैं, ठीक है। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो समझ में आई होगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। बोलिए आप नमः संस्कृताय।